कॉग्निटिव अप्रेंटिसशिप और इंस्ट्रक्शनल कन्वर्जेशन। कंसीव यानी थिंकिंग के लिए सोचने के हिसाब से लर्निंग एज सोशल एक्टिविटी में काम में आता है, ये उसका सही जवाब है। और अदर जो क्वेश्चन है वो ये है कि are based on application of inductive reasoning, के बेस होता है एप्लीकेशन इंडक्टिव रीजनिंग के। थर्ड होता है emphasize on systematic organisation of textual material, तो टेक्सचुअल जो मटेरियल है टेक्स्ट का उस पर रिलेटेड होता है, उस पर असरअंदाज होता है। या फिर फोर्थ है हाईलाइट करता है वो need of practical thinking, practical training achieve करने एफिशिएंसी यानी कि क्षमता और कारकर्दगी पाने के लिए हाईलाइट करता है नीड ऑफ प्रैक्टिकल ट्रेनिंग। तो यहाँ पर कंसीव लर्निंग करता है ये सोशल एक्टिविटी के तौर पर, कंसीव लर्निंग यानी थिंकिंग के हिसाब से सोशल एक्टिविटी में। तो इसमें जो इंडक्टिव रीजनिंग है इसको इंडक्टिव लॉजिक या बॉटम अप रीजनिंग भी कहा जाता है, जिसमें एक मेथड होता है ड्राइंग का कंक्लूजन, जिससे एक स्पेसिफिक से जनरल पर बताया जाता है, यानी कि ड्राइंग के तौर पर इंडक्टिव रीजनिंग में। मिसाल के तौर पर अगर कहा जाए कि चीप मेडिकेशंस जो होते हैं तो वो ए एंड बी दोनों मेजर साइड इफेक्ट होते हैं, मतलब जो सस्ती दवाइयाँ होती है बहुत वो। उसके बाद है ऑब्जर्व करना है cheap medication cause major side effect, और उसका मतलब ये होगा कि सारे मेडिकेशंस कॉज करते हैं मेजर साइड इफेक्ट। इस तरह से उसको डायग्रामेटिक वे में एक बनाना होता है ये। तो इसमें इंडक्टिव रीजनिंग में ये आता है, मतलब उसका एक लॉजिकल बेस पे या फिर कहा जाए कि ड्राइंग के हिसाब से कंक्लूजन तैयार करना, जिसे हम टेबल्स के उसके जरिए भी बना सकते हैं। तो यहाँ पर conceive learning as social activity, thinking के तौर पर लर्निंग करना सोशल एक्टिविटी में, ये कॉग्निटिव अप्रेंटिसशिप्स में और इंस्ट्रक्शनल कन्वर्जेशन में आता है। नेक्स्ट है, इसके बारे में आपको और स्टडी करना होगा यूट्यूब से और गूगल की मदद से कि ये क्या होते हैं। नेक्स्ट है twenty six, according to Piaget children begin to learn the objects still exist even when they are. According to Piaget, children begin to learn the objective still exist even when they are out of right. कि पियाजेट के हिसाब से चिल्ड्रन बिगिन करता है, शुरुआत करता है लर्न करने ऑब्जेक्ट्स को, स्टिल एग्जिस्ट जो होते हैं even when they are out of right, कि वो राइट नहीं भी होते तो this is known as objective.
परमानेंस, ऑब्जेक्टिव परमानेंस जो होते हैं, तो ये ऑब्जेक्टिव परमानेंस ये होता है कि जिसके अंदर एक चाइल्ड की एबिलिटी, बच्चे की एबिलिटी, जिसमें वो जानता है एक ऑब्जेक्टिव, जो ऑब्जेक्ट जो रहेंगे वो कंटिन्यू टू एग्जिस्ट के उन्होंने कभी उसके बारे में ना देखा है ना सुना है, ऐसे ऑब्जेक्टिव की एबिलिटी या अंडरस्टैंडिंग, समझदारी के जो है एग्जिस्ट, लेकिन उन्होंने कभी उसे महसूस नहीं किया है। इसकी एक मिसाल दी जाए तो जैसे कि छोटे बच्चे होते हैं, मतलब जो कि छः महीने के होते हैं, तो उसके जो पेरेंट्स वगैरह कोई बड़े होते हैं तो वो एक ऑब्जेक्ट को किसी क्लॉथ के पीछे छुपा देते हैं और शॉर्ट पीरियड तक आ, वेट करते हैं कि उसके उसे पहुंचने तक। तो छः महीने का बच्चा वहाँ तक ज़्यादातर पहुँच नहीं पाता, वो पहुँचेगा नहीं हिडन ऑब्जेक्ट तक। तो वो ये समझता है बच्चा कि वहाँ से अगर वो क्लॉथ के पीछे से कुछ चीज़ हटा भी दी जाए और वो वहाँ पर नहीं है तो उसे लगता है कि वो वहाँ पर मौजूद है। तो ऐसी चीज़ के जो मतलब ऑब्जेक्ट की मुस्तकिलियत का मतलब ये है कि कोई चीज़ अब भी मौजूद है, चाहे वो पोशीदा हो, वो छुपा दी गई हो, उसका एग्जिस्टिंग, उसको मतलब तलाश करना, तो ये होगा। इसे और स्टडी आप इससे कर लीजिए अच्छे से यूट्यूब के ज़रिए भी। नेक्स्ट है the advantage of program learning are. Advantage of program learning क्या होता है? It is enjoyable या फिर डायरेक्टेड टुवर्ड स्पेसिफिक ऑब्जेक्ट या फिर एडेप्टेड टू इंडिविजुअल डिफरेंस या फिर ऑल ऑफ the above. तो ऑल ऑफ the above होती है प्रोग्राम लर्निंग में, मतलब एक वेल प्लानिंग या फिर वेल प्रोग्राम लर्निंग में इंजॉयबल भी होती है, उसमें एंटरटेन भी होता है सामने वाला, डायरेक्टेड होता है स्पेसिफिक ऑब्जेक्टिव के एक मकसद की बुनियाद पर, और एडेप्टेड होता है इंडिविजुअल डिफरेंसेस में सारी चीज़ें। नेक्स्ट है twentieth, education function of the state and central governments are provided under article. तो under article list one two three including forty two amendment bill के हिसाब से ये चीज़ एजुकेशन फंक्शन स्टेट और सेंट्रल गवर्नमेंट, मतलब एनसीईआरटी और स्टेट बोर्ड दोनों का एजुकेशन का function list one two three including forty two amendment, ये याद रखना है आपको। नेक्स्ट है twenty ninth, how will you monitor the progress of your students. आपके स्टूडेंट्स का प्रोग्रेस कैसे मॉनिटर करेंगे? बाय गिविंग क्लास टेस्ट के जरिए, by asking the parent, parent से नहीं होगा मॉनिटर पूछ करके बच्चा कैसा पढ़ रहा है, ना seeing by homework copies of the student, सिर्फ होमवर्क के कॉपीज चेक करते बैठने का मकसद उनको मॉनिटर करना नहीं होगा। बाय आस्किंग द हेडमास्टर, ना आप हेडमास्टर से पूछ सकते हैं कि बच्चा कैसे पढ़ रहा है, वो तो आपको मालूम होना चाहिए, तो आप गिविंग क्लास टेस्ट ले सकते हैं। उसके बाद नेक्स्ट है thirty, the government of India has started mid day meal scheme for elementary school, which of the following theories of motivation support this scheme. तो ह्यूमनिस्टिक जो फीलिंग है, तो ये जो स्कीम है इसके अंदर आते हैं ह्यूमनिस्टिक स्कीम के अंदर।